Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और बहुत ही शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। आज की वीडियो वीकेंड स्पेशल होगी। डिटेल में ट्यूसडे का सेटअप तो जानेंगे, मंडे का क्यों नहीं, क्योंकि इस बार लॉन्ग वीकेंड है, सैटरडे संडे मंडे तीनों ही दिन मार्केट्स ऑफ है। तो डायरेक्टली अब मार्केट ट्यूसडे को ओपन होगी, तो डायरेक्टली ट्यूसडे के लिए भी सेटअप जानेंगे, इंट्राडे कैसे निफ्टी बैंक निफ्टी में आप ट्रेड्स बना सकते हैं एंड साथ साथ मार्केट का पोजिशनल ब्रॉडर आउटलुक भी जानेंगे। लास्ट वीक बहुत ही वॉलेटाइल मार्केट थी, बोथ साइड बड़े बड़े मूव्स आए और इंट्राडे भी मार्केट में बहुत शार्प दोनों साइड मूव्स देखने को मिले, तो काफ़ी वॉलेटाइल मार्केट थी। क्या नेक्स्ट वीक भी ऐसी मार्केट एक्सपेक्टेड है और क्या ट्रेंड हो सकता है नेक्स्ट वीक मार्केट का, क्योंकि इस वीक अपर लेवल से हमें काफ़ी मेजर सेल ऑफ देखने को मिला है और मेजर रेजिस्टेंस के आसपास भी है मार्केट। तो डिटेल में दोनों ही सेटअप जानेंगे, इंट्राडे ट्यूसडे के लिए भी एंड नेक्स्ट पूरे वीक के लिए भी। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर ले अगर आप डेली ऐसी वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले बैंक निफ्टी की बात करते हैं कि फ्राइडे क्या हुआ। अब देखिए फ्राइडे मार्केट वॉलेटाइल जरूर थी बैंक निफ्टी में, दोनों साइड मूव्स आए, लेकिन अगर आप सेटअप को यूज करते ना तो बहुत अच्छे ट्रेड्स थे, स्पेशली मेजर लेवल्स ने बहुत गजब से काम किया। अब देखिए ओपनिंग की बात करें, ऑलमोस्ट फ्लैट ओपनिंग हो रही है, लेकिन मॉर्निंग में जो डिप था ना, ये डिप बहुत ही परफेक्ट था, क्योंकि अगर आप हमें फॉलो करते तो continuous last week, in fact उससे बहुत पहले से एक बहुत मेजर लेवल मैंने आपके साथ बार बार डिस्कस किया है, forty seven six eighty multiple time जब मार्केट इसके अबव थी, मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंसेस करती थी, और जब ये लेवल ब्रेक हुआ वेडनेसडे को, आपको याद होगा मार्केट में बहुत बड़ा फॉल आया। तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, बार बार मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। फ्राइडे भी मैजिकली इस लेवल ने वर्क किया, मॉर्निंग में डिप जरूर आया, लेकिन एग्जैक्टली हम इसी लेवल पे सपोर्ट लेते हैं और यहाँ से मार्केट में बाउंस बैक और रैली आती है। टारगेट लेवल 47,940 से 48,000 यहाँ पे जोन है परफेक्टली, और हमने ये भी डिस्कस किया था ये लेवल ब्रेक होगा तभी मेजर वीकनेस आएगी, डाउनफॉल आएगा। नहीं हुआ लेवल ब्रेक, सपोर्ट का वर्क किया, बाउंस, टारगेट 47,940 परफेक्टली मार्केट यहाँ के रुक जाती है, परफेक्टली टारगेट अचीव होता है। उसके बाद क्या करना था, उसके बाद सेकंड डिस्कशन क्या थी कि भाई अगर मार्केट को ट्रेंडिंग रैली करनी, देखो यहाँ तक आ जाएंगे इजिली, लेकिन अगर मार्केट को ट्रेंडिंग रैली करनी, सिर्फ अप मूव देना है, तो हमें चाहिए 48,000 का ब्रेकआउट। अगर ये ब्रेकआउट कंफर्मेशन के साथ मिलेगा तो मार्केट में एक नई रैली आएगी, न्यू लाइफ टाइम हाई बनाएंगे। होता क्या है भाई, इस कैंडल से 48,000 तो ब्रेक हुआ, लेकिन इस ब्रेकआउट की कोई कंफर्मेशन नहीं थी। और यही रूल्स और लॉजिक तो मैं आपको समझाता हूं कि कैसे ऐसे ट्रैप वाले मूव से बचते हैं। एक बहुत बड़ी कैंडल दिख रही है ग्रीन, एक सडन ब्रेकआउट दिख रहा है, बहुत सारे लोग यहाँ कॉल में और बुलिश मार्केट के लिए जंप कर जाते हैं, लेकिन अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो आप वेट करते एक कंफर्मेशन कैंडल का कि भाई मूव यहाँ तो आ गया है, लेकिन अगर सच में मार्केट को अपसाइड जाना ही है तो मार्केट और ग्रीन कैंडल्स तो बनाएगी, इस हाई को ब्रेक करेगी, तब मार्केट में मूव आएगा।
और ऐसा हुआ ही नहीं। और फिर से वही हुआ, कंफर्मेशन नहीं मिली, मार्केट में दोबारा डाउन मूव। अब डाउन मूव के बाद 47,940 पे मार्केट रेजिस्टेंस भी फेस करती है और यहाँ से फिर से फॉल आता है। फॉल में मार्केट फिर कहाँ सपोर्ट लेगी? ऑलरेडी आपको पता है यार, मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल। फिर से मार्केट ने लेवल को होल्ड किया, फिर से यहाँ से बाउंस आया मोर देन 200 पॉइंट्स का। तो क्या ये मैजिक नहीं है कि एग्जैक्टली इसी जगह क्यों मार्केट बार बार सपोर्ट ले रही है? और सिर्फ आज नहीं, कंटिन्यूस पूरे वीक लिया है मार्केट ने सपोर्ट। और बाद में तो ये सबको लेवल दिख रहा है, लेकिन ये लेवल हमने आपको तब बताया था जब मार्केट इस लेवल से बहुत दूर थी। और देख लो आपके सामने मैजिक है, हर दिन ये लेवल वर्क करता है। फिर यहाँ से बाउंस, उसके बाद फाइनली हम लेवल का ब्रेकडाउन दे देते हैं कंफर्मेशन के साथ। अब पता है आपको मार्केट नेगेटिव है, मार्केट में फॉल भी आया और अभी तक जो लेवल सपोर्ट का वर्क कर रहा था वो काम करता है रेजिस्टेंस का। डे एंड में फिर इसी लेवल से फॉल आता है। तो लेवल्स ने बहुत मैजिकली वर्क किया, लेवल्स पे बहुत अच्छे से वर्क हुआ है सेटअप पे, लेकिन इस सेटअप को हम और अच्छा बना सकते हैं। कैसे? अगर आप हमारा प्यारा सा इंडिकेटर यूज करते हैं सुपर ट्रेंड, एक बार मार्क कर लें, आपको दिखाई देगा अभी। और फ्री इंडिकेटर है यार, कुछ पेड नहीं है। देखो मार्क हो गया सुपर ट्रेंड, मॉर्निंग से बुलिश था, सुपर ट्रेंड के आसपास नहीं आए तो सुपर ट्रेंड से अभी कोई ट्रेड नहीं है। फाइनली सुपर ट्रेंड को ब्रेक कर देते हैं, मार्केट रिट्रेस करती है सुपर ट्रेंड तक। यहाँ पे ये बाउंस जरूर आया अच्छा खासा लेवल से, लेकिन इसमें सुपर ट्रेंड भाई साहब ने बता दिया था कि भाई ट्रेंड नेगेटिव हो चुका है, ट्रेंड चेंज हो चुका है। अब मार्केट आती है सुपर ट्रेंड की रेजिस्टेंस पे और वहां से ये गजब का फॉल आता है। डे एंड में भी ये जो बाउंस था ऑलमोस्ट सुपर ट्रेंड की रेजिस्टेंस से ये फॉल आता है। तो इसलिए हमेशा कहता हूँ ट्रेंड जानना हो, रिवर्सल कैच करने हो, बड़े ट्रेंड कैच करने हो, हर चीज में हेल्प करेगा। मार्क तो करो चार्ट पे, यूज करो, मैजिक दिखेगा। और बहुत सारी लर्निंग्स हम आपको फ्री में शेयर करते हैं, यूज करो। एंड अगर आप सीरियस है ट्रेडिंग को लेकर तो हमारा एक कोर्स भी है, मैं बहुत ज़्यादा उस कोर्स की बात नहीं करता हूँ, लेकिन अभी क्रिसमस चल रहा है, एक लॉन्ग वीकेंड है, तो काफ़ी लोगों ने डिमांड की जो हमारा कोर्स है उस पर हम डिस्काउंट दें। इसीलिए इस क्रिसमस हम हमारा जो कंप्लीट ट्रेडर प्रोग्राम है, जहां हमने आपको सब कुछ सिखाया हुआ है ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में, risk management, money management, strategies, ये जो मैजिकल लेवल्स देते हैं आपको ये कैसे निकालते हैं, ट्रेंड लाइंस पे कैसे काम होता है, और इसके अलावा बहुत कुछ, वो सब कुछ जो एक ट्रेडर को पता होना चाहिए, सब कुछ हमने इस कोर्स में कवर किया हुआ है। तो अगर आप सीरियस है ट्रेडिंग को लेकर, देखो डेली वीडियो से हम बहुत कुछ आपको सिखाते हैं फ्री में, लेकिन अगर आप एक ही जगह सिस्टमैटिक वे में लर्न करना चाहते हैं तो आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। एंड करंटली क्रिसमस पे इस वीकेंड हम 30% डिस्काउंट भी दे रहे हैं आपको, तो आप ये ऑफर भी अवेल कर सकते हैं। अगर आप सच में लर्न करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म मार्केट में सस्टेन करना चाहते हैं, तो आप इस कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा एंड फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएगा। एंड ये कोर्स आप हमारी Options Guide मोबाइल ऐप के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेरी भी है या मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो उसी ऐप में आपको चैट का ऑप्शन मिलता है।
वहां पे आप चैट पे कुछ क्वेरी लिखोगे तो वो मैं आंसर भी कर दूंगा आपकी क्वेरी। तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर ले, कोर्स को जरूर चेकआउट करें, फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा। बहुत ही डिटेल में सब कुछ इस कोर्स में हमने कवर किया हुआ है और सिंपलेस्ट वे में। अगर आप बिल्कुल न्यू भी है ना तो भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ हर चीज़ को समझाया हुआ है। तो अगर आप न्यू भी है तो आप इजीली लर्न कर सकते हैं, क्योंकि बहुत एग्जांपल्स दिए हमने और काफी इन डेप्थ सब कुछ समझाया हुआ है। तो कोर्स को जरूर चेकआउट कर ले। चलिए एनालिसिस पार्ट पे ही आते हैं। देखा आपने मैजिक, लेवल्स का मैजिक, सुपर ट्रेंड का मैजिक। सुपर ट्रेंड तो एक इंडिकेटर है, इसके अलावा और भी चीजों के हमने बात की है जिनका कॉम्बिनेशन आप यूज कर सकते हैं मार्केट में कोर्स में। अब बैंक निफ्टी में तो मैजिक हुआ, क्या निफ्टी में भी सिमिलर दिन था? निफ्टी भी देख लेते हैं। चलिए निफ्टी के चार्ट पे आते हैं। अब निफ्टी में देखो ओपनिंग यहाँ भी ऑलमोस्ट फ्लैट ही हुई थी, मॉर्निंग में डिप आ रहा है, लेकिन यहाँ डिप में ना हमारे पास कोई लेवल था ना ही सुपर ट्रेंड का सपोर्ट है, डायरेक्टली मार्केट में बाउंस आ रहा है। और यहाँ मैंने एक चीज बहुत क्लियरली डिस्कस की थी कि भाई मेरे लिए ना मार्केट को 21,350 तो आना चाहिए, जो मुझे ट्रेड्स मिलेंगे ना वो इसी लेवल से मिलेंगे। 21,350 और 21,000 के बीच में अभी मेरे लिए कोई लेवल्स नहीं बने, जब बनेंगे तो शेयर करूंगा। तो मेरे लिए अगर मार्केट में ट्रेड्स बनने हैं तो उसके लिए मुझे चाहिए कि मार्केट 21,350 तक आए, फिर यहां से मुझे जरूर ट्रेड्स मिलेंगे। और लेवल पे मैजिकली देखो पहली बार कितनी अच्छी ग्रीन कैंडल्स बनी है, कितनी बड़ी बड़ी, लेकिन सडनली आके मार्केट 21,350 पे रुक जाती है, 1 आवर रुक जाती है यार एग्जैक्टली लेवल पे। फाइनली इसका ब्रेकआउट देते हैं और थोड़ा बहुत अपमूव आता है। ये जो ब्रेकआउट मिला, ये ब्रेकआउट यहाँ पे फेल हो जाता है। फेल क्यों हो जाता है? किसी भी लेवल का ब्रेकआउट कैसे वर्क करता है? अगर किसी लेवल को हमने ब्रेक किया और कोई कैंडल उस लेवल के बिलो क्लोज हो जाए, यानी वो ब्रेकआउट फेल हो चुका है, आपको वहां पे उस पोजीशन से एग्जिट हो जाना है। अगर आपने यहाँ पे बुलिश ट्रेड बनाया था, आपको यहाँ से एग्जिट हो जाना है। ये सिंपल रूल है। उसके बाद सुपर ट्रेंड भी हम ब्रेक कर देते हैं और उसके बाद एक मैजिकल ट्रेड मिलता है। देखो यहाँ पे एक अच्छा बाउंस आया है और यहाँ पे क्या है, 21,350 लेवल उसकी रेजिस्टेंस है और साथ साथ सुपर ट्रेंड का मैजिक देख रहे हो। एक कैंडल नहीं, मल्टीपल टाइम मार्केट ने सुपर ट्रेंड को टेस्ट किया और हर बार रिजेक्शन फेस किया। पहली कैंडल टेस्ट होती है रिजेक्शन, सेकंड कैंडल टेस्ट होती है रिजेक्शन, थर्ड कैंडल टेस्ट होती है रिजेक्शन, और फिर ये मैजिकल फॉल आप कैच कर सकते थे। पूरे दिन का बेस्ट ट्रेड। जनरली जहां पे लेवल भी हो और सुपर ट्रेंड भी हो, वहां डुअल कंफर्मेशन के साथ आप ट्रेड्स बना सकते हो और स्पेशली रिवर्सल वाले ट्रेड तो बहुत ही अच्छे होते हैं क्योंकि इसमें एसएल बहुत ही छोटा होता है। अब यहाँ पे जो फॉल है मोर देन 100 पॉइंट्स का फॉल आया है, लेकिन अगर यहाँ पे एसएल होता ना 15, 20, मैक्सिमम 30 पॉइंट्स का, एक सिंगल कैंडल जो सुपर ट्रेंड के अबव क्लोज होगी वो इतनी ही बड़ी होती है मैक्सिमम, लेकिन जो आपको मूव कैच करने को मिलता है वो बड़ा मिलता है और वही एग्जैक्टली यहाँ पे हुआ, मोर देन 100 पॉइंट्स का फॉल हमें देखने को मिला। तो ये दिन का बेस्ट ट्रेड था। उसके बाद डे एंड में फिर बाउंस आया और 21,350 के आसपास ही हमारी क्लोजिंग भी आ गई। इतना इंपॉर्टेंट लेवल है, मार्केट इसके आसपास ही क्लोज हो गई, कोई डायरेक्शन डिसाइड ही नहीं कर पाई। तो निफ्टी में भी होप आपने अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे। तो ये फ्राइडे की मार्केट थी, लेकिन अब आगे क्या, अब इंट्राडे ट्यूसडे के लिए सेटअप जानेंगे निफ्टी में, लेकिन पहले पोजिशनली देखते हैं निफ्टी में क्या हो रहा है, ब्रॉडर आउटलुक क्या है और लास्ट वीक हमने क्या डिस्कस किया था उसके अकॉर्डिंग मार्केट कैसे काम कर रही है। अब यहां देखो ये लेवल और ये लाइन आपको जरूर याद होगी। 21,480 लेवल आपको बताया था लास्ट वीक। कहां से निकला था ये लेवल? फिबोनाची टूल से निकला था ये लेवल। एंड जब हमने 20,480 का ब्रेकआउट दिया था तो डायरेक्टली ये हमारा टारगेट था 1000 पॉइंट का टारगेट आया। लेकिन अब मार्केट स्ट्रगल करेगी ना कहीं तो वो इसी लेवल पे करेगी। लास्ट वीक ये क्लियरली वीकेंड वाली वीडियो में डिस्कस किया था, क्योंकि पोजिशनल आउटलुक हम वीकेंड पे ही डिस्कस करते हैं। अगर मार्केट को फर्दर बुलिश होना है, एक बड़ी रैली देनी है, क्योंकि इसके बाद डायरेक्टली जो टारगेट है वो फिर 1000 पॉइंट का है, लेकिन वो टारगेट कब आएगा? जब इस लेवल का ब्रेकआउट मिलेगा। देखो लास्ट वीक क्या हुआ, पहली बार मार्केट ने इस लेवल पे स्ट्रगल किया, सेकेंड डे इस लेवल पे स्ट्रगल किया, थर्ड डे ओपनिंग में अबव गए हम इस लेवल के, लेकिन उस दिन ही दोबारा लेवल के बिलो आ गए और क्या गजब का फॉल देखने को मिला था। और नेक्स्ट रिकवरी जरूर आई है, लेकिन अभी भी हम लेवल के बिलो हैं। तो आप देख रहे हो पोजिशनल लेवल का फिर से मैजिक ट्रेंड यही लेवल डिसाइड करेगा। अगर निफ्टी को फिर से एक बड़ी रैली देना है, यहां से भी बुलिश होना है, तो हमें 21,480 का ब्रेकआउट चाहिए। क्लियरली आपको लास्ट वीक भी बताया था, अभी भी सिमिलर है। कहां से निकला ये लेवल? फिबोनाची चार्ट से। किन दोनों पॉइंट्स को कनेक्ट किया लास्ट वीक भी बताया था। देखो ये एक बड़ी रैली चल रही है मार्केट में, लेकिन ये रैली आने से पहले जो सबसे बड़ा फॉल आया था वो ये आया था, और इस फॉल के टॉप और बॉटम को हमने कनेक्ट किया फिबोनाची टूल के थ्रू। उसके थ्रू हमें ये रिट्रेसमेंट लेवल मिल रहे हैं कि भाई ब्रेकआउट तो मिल गया यहाँ जो हाई था उसका, लेकिन उसके बाद मार्केट कहाँ तक रैली कर सकती है वो हमें ये फिबोनाची लेवल्स बता रहे हैं, और वहीं से 21,480 लेवल निकलता है। ये मेजर रेजिस्टेंस है, अगर इसका ब्रेकआउट मिला नेक्स्ट वीक तो फिर से एक बड़ी रैली में एंटर करेगी निफ्टी, और उसमें डायरेक्टली टारगेट 22,480 है, डायरेक्टली 1000 पॉइंट्स का टारगेट। ठीक है, तो most important level next week के लिए 21,480। फर्दर बुलिश मार्केट इस लेवल के अबव होगी जब इसके अबव क्लोजिंग मिलेगी। सिंपल, क्लियर। निफ्टी का सेटअप पोजिशनली। अब इंट्राडे बात कर लेते हैं भाई, निफ्टी में इंट्राडे क्या करना है। Most important level 21,350, market decide ही नहीं कर पाई और इस लेवल के आसपास क्या करना है, वहीं क्लोज हो गई। तो यही लेवल ट्यूसडे के लिए ट्रेंड डिसाइड करेगा। अगर मार्केट इस लेवल के अबव है, यानी मार्केट बुलिश है, मार्केट में रैली, रैली में डायरेक्ट टारगेट 100 पॉइंट्स का है 21,450। और अगर मार्केट इस लेवल के बिलो है, मार्केट बेयरिश है, मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड है, फॉल में कोई टारगेट नहीं है, क्योंकि जो हमें लेवल दिखता है वो डायरेक्टली 21,000 दिखता है। इसके मिड में अभी लेवल्स बने नहीं है जो श्योर लेवल है, जो चेंज ना करने पड़े। डेली चेंज करने हो तो डेली न्यू लेवल्स बता दूंगा मैं आपको, लेकिन हम ऐसे लेवल्स फाइंड आउट करते हैं जिन पे मार्केट बार बार काम करती है, तो वो अभी मिड में नहीं बने हैं, इसलिए अभी कोई लेवल्स नहीं बता रहे हैं। इसके अगर बिलो आए मार्केट, इस लेवल का ब्रेकडाउन दे या इसके बिलो ही सस्टेन करे, मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड है और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के थ्रू आपको इस फॉल को कैच करना है। यहाँ पे भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करते हैं, मैजिकल फॉल कैच कर पाते आप। तो वही टूल ज़रूर यूज़ करें trailing stop loss. Dhan broker इसके लिए मैं आपको सजेस्ट भी करता हूँ, मैजिकली वहाँ वर्क करता है, ऑटोमेशन में वर्क करता है, मैनुअली कुछ भी नहीं करना पड़ता आपको। तो ज़रूर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज़ करें। ट्रेड समय निफ्टी में एक ही लेवल देगा ट्यूसडे 21,350, इसके अबव मार्केट बुलिश और इसके बिलो मार्केट बेरिश। यही लेवल ट्रेंड डिसाइड करने वाला है, सिंपल यही लेवल देखना है, ठीक है। ये पता लग रहा है चार्ट्स पे। ऑप्शन चेन क्या बता रही है निफ्टी की, क्या वो इस सेटअप को कंफर्म करती है? एक बार ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं निफ्टी की। चलिए 21,400 पे क्या रेजिस्टेंस है? नहीं है, सेम हुआ है दोनों साइड। 74,000 है call side, put side 75,000, same हुआ है, कोई गैप नहीं है। 21,500 पे जाके हमें रेजिस्टेंस मिलती है मार्केट में। अगर मार्केट रैली करने लगी ना तो मार्केट यहां जाके स्ट्रगल करेगी और इसी के आसपास तो हमारा पोजिशनल लेवल है 21,480। तो ऑप्शन चेन बता रही है कि भाई नेक्स्ट वीक मार्केट 21,500 के आसपास स्ट्रगल करेगी। अगर रैली करने लगी यहां तक मूव ईजी है, यहां तक आने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। जैसे ही 21,400 का ब्रेकआउट मिलेगा, यहां पे एक स्ट्रगलिंग पॉइंट है। और सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट हमें 21,300 पे मिल जाता है। ऐसा क्यों? वन लाख एट थाउजेंड हुआ है put side, call side 61,000, तो मोर देन 45,000 टू आई का गैप है, ऑलमोस्ट 47,000 टू आई का गैप है। तो मेजर सपोर्ट नेक्स्ट वीक के लिए 21,300 है और मेजर रेजिस्टेंस 21,500 है। एज पर ऑप्शन चेन ये ट्यूसडे की मार्केट की रेंज हो सकती है। ऑप्शन चेन डाटा ये बता रहा है। और एक और चीज बता रहा है साथ साथ, अगर हम टोटल ओआई देखें तो किस साइड ज्यादा है, ये रेंज तो पता लग गई, लेकिन बायस किस साइड है मार्केट का। अगर हम टोटल ओआई देखें तो बायस अभी बुलिश साइड है। क्यों? क्योंकि पुट साइड ओआई ज्यादा है। टोटल ओआई पुट साइड 24 लाख है और कॉल साइड 21.5 लाख है, तो 2.5 लाख का गैप है और वो 2.5 लाख पुट साइड ज्यादा है, यानी पुट राइटर्स ज्यादा कॉन्फिडेंस में है, इसीलिए मार्केट बुलिश साइड ज्यादा है। एंड एक चीज मैं आपको बार बार रिमाइंड कराता हूं, ये जो डिप्स आते हैं, फॉल आते हैं, इनमें आप ट्रेडिंग में चाहे इंट्राडे कुछ भी करो, लेकिन पोर्टफोलियो सेल नहीं करना है, क्योंकि हम एक ऐसे एरा में चल रहे हैं जहां मार्केट बहुत ही गजब के रिटर्न्स दे रही है। तो गलती से भी किसी भी फॉल में डरे नहीं, और मौका मिले और एडिशन करे, लेकिन डरना नहीं है। इन्वेस्टमेंट्स को, पोर्टफोलियो को सेल नहीं करना है। पोर्टफोलियो को कभी भी ट्रेडिंग के साथ मिक्स मत करो, वो लॉन्ग टर्म के लिए समझो। स्टॉक्स को शॉर्ट टर्म के लिए रखो ही मत, लॉन्ग टर्म के लिए रखो, गजब के रिटर्न्स मिलेंगे। अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स चूज करो और डिप्स आए तो और बाय करो, सेल करने की गलती मत करना। बहुत सारे लोग ये करते हैं कि वो होल्ड नहीं कर पाते, प्रॉफिट चल रहा है अच्छा खासा पोर्टफोलियो में और एक दिन डिप आ जाता है, डर जाते हैं। इस डिप में बहुत लोगों ने बहुत कुछ सेल किया है, बहुत लोगों को ऐसा लगा मार्केट में क्रैश आ जाएगा, ये तो बबल था, मार्केट तो सडनली बहुत बड़ा फॉल दे देगी, और देख लो दो दिन में पूरी रिकवरी आ गई। कहाँ था क्रैश?
तो न्यूज़ के चक्करों में तो बिल्कुल नहीं फंसना है, वो भी मैं आपको बार बार बताता हूँ। लेवल सेटअप आपको सब कुछ देंगे और लेवल सेटअप इंट्राडे ट्रेड्स के लिए यूज़ करो, पोर्टफोलियो को उसके साथ मिक्स नहीं करना, पोर्टफोलियो गलती से भी सेल नहीं करना। अब ये निफ्टी का सेटअप हुआ, बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। पहले पोजिशनली देखते हैं क्या हो रहा है। बैंक निफ्टी में हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है 47,680। इसके अबव मार्केट हमारे लिए पोजिशनली बुलिश है, इसके बिलो पोजिशनली मार्केट हमारे लिए बेरिश है। लास्ट वीक इसी लेवल के आसपास मार्केट पूरा टाइम थी, फ्राइडे क्लोजिंग फिर से इसके बिलो आ गई है। तो अगर ट्यूसडे भी हम इस लेवल के बिलो ही रहते हैं तो मार्केट में फर्दर फॉल एक्सपेक्टेड है। फॉल में टारगेट होगा 46,400, ठीक है। अगर ट्यूसडे भी बैंक निफ्टी में नेगेटिव मार्केट देखने को मिलती है, जो हमारा फ्राइडे का डे लो है ऑलमोस्ट 47,500, उसके बिलो क्लोजिंग आती है रेड कैंडल, तो यहां से बैंक निफ्टी बेरिश हो जाएगी, फर्दर फॉल एक्सपेक्टेड है 46,400 तक। और दोबारा 47,680 के अबव आ जाते हैं तो मार्केट बुलिश है बैंक निफ्टी में, और टारगेट बहुत बड़ा है यहाँ, तो टारगेट हम डिस्कस कर ही नहीं रहे हैं क्योंकि 56,000 के आसपास का टारगेट निकलता है, वो बहुत दूर है। तो आपको सिंपली ट्रेल करना है, पोजीशंस को होल्ड करना है जहां तक आपकी कैपेसिटी है। आप 1000 पॉइंट में खुश होते हो तो 1000 पॉइंट में बुक कर लो, 1500 तक होल्ड कर सकते हो तो 1500 तक होल्ड कर लो। अपसाइड कोई टारगेट नहीं है, सिंपली वही है, ट्रेल करते जाना है अपने स्टॉप लॉस को और पोजीशंस को होल्ड रखना है। सिंपल है। बैंक निफ्टी में पोजिशनली 47,680 देखना है, ये मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेगा। इसके अबव पोजिशनली मार्केट बुलिश और इसके बिलो पोजिशनली मार्केट बेरिश भी है, और बेरिश में हमने आपको टारगेट भी दिया है। बैंक निफ्टी का ये तो हुआ पोजिशनल सेटअप। इंट्राडे क्या करना है बैंक निफ्टी में, तो देखो बैंक निफ्टी ने लेवल्स पे मैजिकली काम किया है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल 47,680 बार बार काम कर रहा है, और ना सिर्फ इंट्राडे लेवल है, पोजिशनल लेवल भी है। अभी भी मैंने डिस्कस किया कि पूरे वीक का ट्रेंड वही लेवल डिसाइड करेगा, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है। डे एंड में देखो वही मार्केट ने रेजिस्टेंस फेस की, तो अगर दोबारा मार्केट को रैली करना है इंट्राडे में भी ट्यूसडे, तो हमें 47,680 का ब्रेकआउट चाहिए, तब मार्केट में रैली आएगी, तब मार्केट बुलिश होगी और टारगेट होगा ये जोन 47,940 से 48,000 का। सिंपल सेटअप है। 47,680 का ब्रेकआउट चाहिए हमें बैंक निफ्टी में अगर बैंक निफ्टी को बुलिश होना है ट्यूसडे। मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है। जब इसके बिलो होगी मार्केट तो रेजिस्टेंस का काम करेगा, और जब मार्केट इसके अबव होगी तो सपोर्ट का काम करेगा। लेवल मार्क जरूर रखें, ट्रेंड आपको यही बताएगा। इसीलिए कहता हूं चार्ट्स में मार्क रखोगे ना, जब लेवल के आसपास आएगी मार्केट तब आपको सोचना है कि मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है उस लेवल पे, फिर आपको ट्रेड्स बनाने। तो एक अपसाइड का ट्रेड तो क्लियर है। डाउन साइड देखो सपोर्ट डायरेक्टली है 47,250, तो अगर एक ट्रेड तो यही मिलता है भाई यहाँ अपसाइड जाए और मार्केट यहाँ रेजिस्टेंस फेस करे, तो भाई रेजिस्टेंस से तो यहाँ डे एंड में क्या हुआ, फॉल आया, वही फॉल एक्सपेक्टेड है। यहाँ भी देखो दोनों लेवल में बहुत गैप दिख रहा होगा, मोर देन 400 पॉइंट्स का है। तो ऐसा नहीं कि इसके बाद डायरेक्टली फॉल यहीं तक आएगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। ये टारगेट नहीं है, लेकिन मिड में अभी कोई लेवल मिल नहीं रहे ना। ट्रेड बहुत सिंपल है, फोर्टी सेवन सिक्स एटी पे मार्केट जाके रेजिस्टेंस फेस करे, फॉल, फॉल में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करके फॉल को कैच करना है, सिंपल ये सेटअप है। हाँ, फोर्टी सेवन टू फिफ्टी ब्रेक हो गया तो बड़ा फॉल आएगा, काइंड ऑफ फिर से क्रैश आएगा, क्योंकि टारगेट यहाँ पे है फोर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड का, डायरेक्टली थ्री फिफ्टी पॉइंट्स का। यहाँ एक टारगेट है भाई थ्री फिफ्टी पॉइंट्स पे मेरे पास, क्योंकि ये दोनों लेवल्स हैं। और लास्ट टाइम आपको याद होगा यहीं तक फॉल आया था जब ये लेवल ब्रेक हुआ था। तो यहाँ है, अगर फोर्टी सेवन टू फिफ्टी ब्रेक हो गया बड़ा फॉल फोर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड तक, लेकिन अगर फोर्टी सेवन सिक्स एट्टी से रिवर्स करते हैं तो टारगेट नहीं है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करके आपको इस रिवर्सल को, इस फॉल को कैच करना है। अपसाइड क्लियर है, अगर ब्रेक किया ये लेवल रैली और ये जोन हमारा टारगेट होगा। सारे लेवल्स मैजिकली वर्क कर रहे हैं तो लेवल्स को जरूर मार्क रखें एंड यूज करो सेटअप। रैंडम कहीं भी ट्रेड्स मत बनाओ। सबसे इंपॉर्टेंट है मार्केट में पेशेंस, कि आपको राइट ट्रेड का अपने सेटअप पे वेट करना है। मार्केट आए, क्योंकि देखो अगर आप पहले ही एंट्री कर लेते हो, आपने एक रैंडम ट्रेड ले लिया, चाहे उसमें प्रॉफिट हो या लॉस हो, प्रॉफिट हुआ तो आप खुश हो जाओगे और आपको फिर लगेगा मैं कोई फिर रैंडम ट्रेड ले लूं। लॉस हो जाएगा तो फिर आप रिग्रेट करोगे और उस लॉस को रिकवर करने के लिए बार बार रैंडम ट्रेड्स लेते जाओगे। जो आपका पहला ट्रेड होता है दिन का, वो आपको सबसे ध्यान से लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपने स्टार्टिंग ही खराब कर दी ना तो आपका पूरा दिन खराब हो जाएगा। वो ट्रेड ही आपका पहला ट्रेड ही, अगर आप सेटअप पे ट्रेड ले रहे हो ना तो आपका लॉस डिफाइंड होगा कि एसएल क्या है। मान लो यहाँ से ट्रेड लिया लेवल से रिवर्सल का, लेवल के बिलो कैंडल क्लोज हो जाती, वो आपका एसएल है, एग्जिट हो जाओ, टारगेट पे बुक कर लो या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर लो। लेकिन ये आप तभी कर सकते हो जब सेटअप पे ट्रेड लिया। तो पहला ट्रेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो आपके पूरे दिन की साइकोलॉजी को डिफाइन करता है, तो उसे ज़रूर ध्यान से ले। होप सारी चीज़ें क्लियर है, पोजिशनली डिस्कस कर लिया, इंट्राडे डिस्कस कर लिया, एंड फिर से रिमाइंड करा दूं, अगर आप सीरियस है लर्निंग को लेकर, बहुत कुछ फ्री में हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ, लेकिन अगर आप एडवांस कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं, इन डेप्थ डिटेल में सब कुछ सिस्टमैटिकली सीखना चाहते हैं, तो कोर्स ज़रूर चेकआउट कर ले। बहुत फ्रूटफुल कोर्स है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा एंड आपकी साइकोलॉजी, ट्रेडिंग साइकोलॉजी में भी आपको बहुत डिफरेंस देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट सब कुछ वहाँ समझाया हुआ है, तो ज़रूर चेकआउट करें अगर आप सीरियस है ट्रेडिंग को लेकर, लॉन्ग टर्म में मार्केट में सस्टेन करना चाहते हैं। फर्स्ट कमेंट इसके लिए ज़रूर चेक कर लें एंड कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। एंड दो दिन के लिए ये ऑफर है तो ऑफर को भी बिल्कुल मिस ना करें। होप आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।